Lesson number sixteen जिसका नाम है the missile man of India. India means Bharat, of means का की के, मैन मीन्स आदमी या व्यक्ति, मिसाइल मीन्स अस्त्र। तो क्या मतलब हुआ बच्चों? भारत के अस्त्र वाले व्यक्तित्व या अस्त्र के जन्मदाता, जिनका नाम है डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम। और इस लेसन में हम देखेंगे इंग्लिश टू हिंदी ट्रांसलेट। तो शुरू करते हैं। The news spread throughout the world that India had exploded a nuclear device in Pokhran. Pokhran आपकी जगह है राजस्थान, जिसकी राजधानी है जयपुर। तो क्या मतलब हुआ? न्यूज मीन्स समाचार, स्प्रेड मीन्स प्रसारित हो चुका था या फैल चुका था, थ्रू आउट मीन्स होता है आपका सर्वत्र या पूरे विश्व भर में। ओके, वर्ल्ड मीन्स विश्व। That India means Bharat, exploded means हुआ आपका विस्फोट, न्यूक्लियर मीन्स होता है नाभिकीय, डिवाइस मीन्स युक्ति या साधन, इन मीन्स में, पोखरण मीन्स पोखरण आपका राजस्थान का एक जिला है। तो क्लियर समझें, यह समाचार पूरे विश्व भर में फैल चुका था कि that means यहाँ मतलब है कि इंडिया मीन्स भारत ने एक्सप्लोडेड एक नाभिकीय युक्ति पोखरण में एक्सप्लोड की है, मीन्स विस्फोट की है या बना लिया है। Do you know, क्या आप जानते हैं, who did this great job, इस बड़े काम को किसने किया, क्या आप जानते हैं? ऐसा क्वेश्चन किया जा रहा है आप लोगों से। He is doctor A P J Abdul Kalam, वह डॉक्टर ए पी जे अब्दुल कलाम है। ए पी जे अब्दुल कलाम की फुल नेम की बात करें, his full name is doctor Abul Pakir Jainulabdeen Abdul Kalam. इनका नाम बहुत ही बड़ा है, याद रखें। He is popular, यह प्रसिद्ध हैं या जाने जाते हैं एज चाचा कलाम, चाचा कलाम के नाम से भी जाने जाते हैं। किनके बीच में? एमोंग स्टूडेंट्स, बच्चों के बीच में या विद्यार्थियों के बीच में इन्हें चाचा कलाम के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा and also known as the missile man of India, और इनको भारत के मिसाइल मैन के नाम से भी जाना जाता है, नोन में जाना जाता है। क्लियर? तो फर्स्ट पैराग्राफ अच्छा लगा हो तो आज के टारगेट है one thousand like, share and subscribe. तो प्यारे दोस्तों, सेकंड पैराग्राफ ध्यान से देखें। He was born on October fifteen nineteen hundred thirty one at Rameswaram in Tamil Nadu. He means वह या उनका, ही किनके लिए? ए पी जे अब्दुल कलाम के लिए। Born on October fifteen means पंद्रह अक्टूबर उन्नीस सौ इकतीस को इनका जन्म हुआ। कहाँ पर? तमिलनाडु के रामेश्वरम में या रामेश्वरम पर, एट मतलब पर, इन मतलब में। क्लियर? इसको देखें, he belonged to a poor family. Belonged means इनका संबंध था या ये बहुत ही गरीब फैमिली, गरीब परिवार से ये संबंधित थे। कौन? ए पी जे अब्दुल कलाम। इसको देखें, बिलोंग मीन्स संबंधित थे, याद रखें। The main income of his family was from ferrying pilgrims between Rameswaram and Dhanushkodi. तो ध्यान से देखें, इनके खास आय का जो जरिया था, मेन मीन्स जो मुख्य या खास, इनकम मीन्स I, of his family, इनके परिवार की जो खास आय थी या मुख्य स्रोत था, was from ferrying. Ferrying means होता है आपका ढोने वाली, ढोने वाली, ढोने वाली क्या, आपके जो यात्री होते हैं, पिलग्रिम्स मीन्स होता है तीर्थ यात्रियों को ढोने का काम करते थे। जैसे कोई यहाँ इधर उधर रामेश्वरम और धनुषकोटि के बीच में घूमने के लिए आते थे तो उनको ये सवारी देते थे। तो फेराइंग मीन्स होता है ढोने वाली, पिलग्रिम्स में तीर्थ यात्रियों को ढोने वाली, कहाँ के बीच में? रामेश्वरम और धनुषकोटि के बीच में तीर्थ यात्रा कराते थे। ठीक है, इसको देखें, the cyclone destroyed his boat. This cyclone, cyclone का मतलब होता है चक्रवात। चक्रवात ने इनकी नाव को क्या किया, पूरे तरीके से नष्ट कर दिया, मीन्स बेकार कर दिया। उसी नाव के जरिए ये पैसा कमाते थे। इसका देखिए, young Abdul did not lose heart, means जो युवा अब्दुल थे इन्होंने कभी भी अपने आप को हारा हुआ नहीं माना। इसका देखें, he started serving the popular Tamil Nadu newspaper Dinamani. उन्होंने शुरू किया उन्होंने शुरू किया स्टार्ट में शुरू किया सर्विंग the popular, Tamil Nadu का एक न्यूज़पेपर था जिसका नाम था दिनामणि। क्या नाम था? दिनमणि। तो दिनमणि से इन्होंने क्या किया, अपनी सेवा देना शुरू किया, जो कि तमिलनाडु का बहुत ही प्रसिद्ध पेपर था। इसके बाद देखें नेक्स्ट देखिए, he faced all challenges bravely. उन्होंने सारे चैलेंजेस को, मीन्स जितने संघर्ष आए उन्होंने बहुत ही बहादुरी के साथ उनका सामना किया। फेस्ड मीन्स सामना किया, मीन्स लड़े। इसका देखें, इसका ध्यान से देखिए, आगे की लाइन और जबरदस्त है। He got a degree from Madras Institute of Technology. उन्होंने गॉट मीन्स प्राप्त की एक डिग्री, किस चीज़ की degree? Madras Institute of Technology से इन्होंने साइंस की डिग्री ली और इस तरह वो he became a great scientist, और वे एक महान वैज्ञानिक कहलाए। मीन्स उन्होंने वैज्ञानिक की डिग्री ली कहाँ से? Madras Institute of Technology. इसका देखें थर्ड पैसेज की ओर चलते हैं। वीडियो को फटाफट लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। He joined D R D O in nineteen fifty eight. इसी दौरान उन्होंने डी आर डी ओ से जुड़े नाइनटीन फिफ्टी एट में, मीन्स उन्नीस सौ अट्ठावन में डी आर डी ओ से जुड़ गए। इसका देखें, इसके बाद आफ्टर मीन्स इसके बाद उन्होंने इसरो को ज्वाइन किया नाइनटीन सिक्सटी थ्री उन्नीस सौ तिरसठ में, मीन्स करीब पाँच साल बाद। इसका देखो, इसके बाद क्या होता है भारत में बदलाव, ही कंट्रीब्यूटेड टू, उन्होंने भाग लिया या भाग लिया to the field of missile, missile के कई प्रोग्राम्स के क्षेत्र में भाग लिया। फील्ड में क्षेत्र में कौन कौन सी मिसाइल थी? अग्नि, आकाश, पृथ्वी, नाग और त्रिशूल। ये मिसाइल पूरे तरीके से क्या हो गए, हाउस होल्ड है, मीन्स भारत के गृहस्थी में आ गए, मीन्स भारत के कब्जे में आ गए ये सारी मिसाइलें जो कि बहुत ही ताकतवर हैं, भारत को ताकतवर देश बनाती हैं। इसका देखिए बिसाइड्स, बिसाइड्स मीन्स होता है इसके अलावा या के अतिरिक्त, बात एक ही है। इसके बाद यहाँ पर पिक्चर में आप देख सकते हैं सारी मिसाइल्स की पिक्चर देख सकते हैं। ये पृथ्वी है, ये आपका अग्नि है, ये आपकी त्रिशूल मिसाइल है, इसके बाद आकाश मिसाइल है और ये नाग मिसाइल है, जो भारत की रक्षा के लिए तैयार कराए हैं ए पी जे अब्दुल कलाम ने। इसको देखिए कहानी कुछ इस प्रकार बढ़ती है। बीइंग ए ग्रेट साइंटिस्ट, इसके अलावा वे बहुत ही बड़े वैज्ञानिक कहलाए। कैसे? As a human humanitarian. Humanitarian means होता है आपका मानवीय, क्योंकि वो मानवता के बड़े साइंटिस्ट के अलावा बहुत बड़े मानवीय कार्यों के लिए जाने जाते थे, जिससे उन्होंने क्या हो गए, वो हीरो हो गए, मीन्स साहसी कहलाए। इसके बाद देखिए, he became the twelfth president of India, वे भारत के बारहवें राष्ट्रपति बने। कब? इन टू थाउजेंड टू में, दो हज़ार दो में भारत के बारहवें राष्ट्रपति बने A P J Abdul Kalam. He was awarded, इसके लिए उन्हें पुरस्कृत किया गया, मीन्स सम्मानित किया गया विद पद्म भूषण, पद्म भूषण अवार्ड जो कि नाइनटीन एटी वन मीन्स उन्नीस सौ इक्यासी में, पद्म विभूषण नाइनटीन नाइंटी में उन्नीस सौ नब्बे में, एंड भारत रत्न अवार्ड जो कि भारत का सबसे सिविलियन सबसे बड़ा अवार्ड होता है वो इनको मिला नाइनटीन नाइंटी एट मीन्स उन्नीस सौ अट्ठानवे में। इसके अलावा इन्हें इंदिरा गांधी अवार्ड से भी सम्मानित किया गया नाइनटीन नाइंटी सेवन उन्नीस सौ सत्तानवे में। इसका देखिए लास्ट पैराग्राफ है, he is very popular, वे बहुत ही प्रसिद्ध हुए एमंग स्टूडेंट, विद्यार्थियों के बीच में, और wants to spend more time with them, और इसके अलावा क्या हुआ, वांट्स टू स्पेंड मीन्स उन्होंने बहुत सारा समय उनके साथ गुजारा ए पी जे अब्दुल कलाम ने विद्यार्थियों के साथ। We should remember, और वे हमेशा याद किए जाएंगे उनके लिए, फॉर his great work, उनको याद करेंगे लोग उनके महान कार्य के लिए और अच्छे व्यवहार के लिए, and follow in his footstep, और इनके सराहनीय कदमों को लोग नक्शे कदम पर चलने की कोशिश करेंगे। ओके, तो ये लेसन समाप्त हुआ। वीडियो कैसी लगी कमेंट जरूर करें, और क्या क्या क्वेरीज हैं आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।